यह अपना दूसरा पूर्टी का final होता हुगा नमस्कार दोस्तों पेंट करो चैनल में आपका स्वागत है आज हम बताएंगे देखिए बिर्ला वाइट कुट्टी जिसको हम बताएंगे कैसे माल बनाते हैं देखिए दोस्तों यह बिर्ला वायट की 30 kg की बैग है पुट्टी की देखिए, देख सकते थैं है यह देख सकते है इस तरीके से पत्ति से आपने बार्डना है आप जरूरत अमसार अनसमे इसमें वालती में पानी डालेंगे दोस्तों तरीके से अपन इसमें पानी डालेंगे और इस तरीके से अपन इसमें माल डालेंगे देखिए दोस्तों यह दिरलावाई वाल केर पुट्टी यह किस तरीके से हमारे कारीगर इसको बनाते हुए देख रहे हैं आप देख सकते हैं अब इस तरीके से दोस्तों इसको तो आठ से इसकी फिटाई करने हैं देखिए हाथ से कितना बढ़िया तरीके से इसको मिक्स कर रहे हैं देखिए जरूरा रनफार थोड़ा सा पुट्टी का पाउडर अपनों डालेंगे कितना बढ़िया दोस्तो ये पेष्ट बन गया है अब अपन इसको ये करने के लिए अपना पेष्ट पाया है कि अपना बनके तैयार है विर्ला वाइडवाल के अर्पुट्टी का फेस्ट तैयार होते हुए यह अपन करने के लिए दोस्तों तैयार है देखिए दोस्तों फिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि फर्ष्ट कोड़ पुट्टी कैसे करना अब आज हमको आपको बताएंगे कि दूसरा कोड़ पुट्टी का कैसे करना है तो देखिए ये दूसरा कोड़ पुट्टी का अपना होता हुगा तो देखिए दोस कि देख सकते हैं अपन ने पहले खड़ा हाथ लगाया था अब अपन ये आडा हाथ लगाते हुए हुगए ड़या फुट्टी गा देश बनाते हुगे भी नशटबत'.। दूसरा कोट कुट्टी का करते हुगे इस तरीके से अपन दूसरा कोट कुट्टी का हमारे अन्वाभी कारीगारों के थैट यह काम होता हुआ देख रहे हैं आप इसकी है और दोस्तों यह बिला वाइट की बाल के ए पूप्टी एक अपना दूसरा कोट कमप्लीट होते हुगे देख रहे हैं यह दूसरा कोट अपना कम्पलीट होते हुए देख सकते हुआ इस तरीके से ही है दूसरा कोट अपन को कुट्टी का करना है दोस्तों किस तरीके से ये दूसरा कोट अपन कुट्टी का करते हुगे आसानी से ये गरला वाइट कुट्टी का अपन दूसरा कोट करते हुगे जब सकते हैं आप यह अपना दूसरा कोट लगवाग फाइनल होते हुए देख सकते हैं आप देखिए यह अपना दूसरा कोट फाइनल होते हुए एक राई दे रहा है आपको पहला हाथ जो पुट्टी का लगा है तो खड़ा लगा है और दूसरा हाथ अपन को आड़ा लगाना है अगर पहला कोट अपन आड़ा लगाते हैं दोस्तो तो दूसरा कोट अपन को खड़ा लगाना है यह विशेश ध्यान रखे हैं पुट्टी करते समय देखिए तो यह हम तो देखिए दोस्तों जे आड़ा अपना हाथ चला रहे है इस तरीके से अपन इसको बेस बनाते हुए देख रहे हैं आप देखें और दोस्तों ये आठ इंची की पत्ती होती है पत्ती फनर बिलेट जो भी आप अपनी बासा में इसको भूलते हैं तो ये किसी भी पेंट की दुकान पर आसानी से आपको मिल जाती है तो दोस्तों इसमें दो से तीन प्रकार की पत्तियां आती है एक हाड आती है एक सौप्त आती है एक मीडियम आती है जो भी पेंटर भाई जिस पत्ती से काम करना चाहे वो कर सकता है जिसको जिससे इजली लगे तो दोस्तों आप देख रहे हैं यह अपना दूसरा को फाइनल होते हुए तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में नमस्कार